नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका। बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में आपको बताने जा रहा हूं मूंगा रत्न के बारे में। मूंगा रत्न वो कौन सी ऐसी सर्कमस्टांसेस बन जाते हैं जिसमें आपको मूंगा रत्न नहीं पहनना। अगर आप मूंगा रत्न पहनोगे तो उसके साइड इफेक्ट देखने को आपको मिलेंगे। तो बहुत ही सोच समझ के आपको मूंगा रत्न को धारण करना है। हालांकि मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि मूंगा रत्न कौन लोग पहन सकते हैं। आज हम चर्चा करेंगे कि किस परिस्थिति में आपको नहीं धारण करना है, ताकि आप पूर्ण रूप से समझ पाएं कि मूंगा आपको सूट करेगा या नहीं। मूंगा ये मंगल का रत्न होता है और गलत अगर आपने धारण कर लिया तो उसके बहुत खराब नतीजे आपको देखने को मिल सकते हैं। तो सबसे पहले आप ये समझ लीजिए, मूंगा मूंगा जो होता है वो मंगल का रत्न होता है और मंगल जो कारक होता है भूमि का कारक होता है, साहस का कारक होता है, पराक्रम का कारक होता है, लैंड प्रॉपर्टी का कारक होता है। और साथ ही साथ अगर बात करें तो मूंगा जो होता है वो रक्त और मज्जा का भी कारक माना जाता है एज पर मेडिकल astrology. तो बहुत ही सोच समझ के आपको मूंगा रत्न पहनना है। अगर मूंगा रत्न आपने पहन लिया ना कि आपको दिक्कत पैदा होगी, बल्कि मेडिकल astrology के पॉइंट ऑफ व्यू से आपका ब्लड प्रेशर या शारीरिक दृष्टि से भी आपको दिक्कत आ सकती है। तो सबसे पहले हम चर्चा करेंगे वो कौन सी परिस्थिति बनेगी। तो सबसे पहले आपको देखना है, ये तीन स्थिति बनती है जिसमें आपको मूंगा रत्न धारण नहीं करना है। सबसे पहले कौन कौन सी लगन में आपको धारण नहीं करना है। जब भी आप रत्न का चुनाव करें तो यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ लगन को देखना है, राशि को नहीं। रत्न हमेशा लगन को देख के पहना जाता है। तो वो कौन सी ऐसी लगन है जिसमें आप नहीं पहन सकते? तो वृषभ लगन, मिथुन लगन, कन्या लगन, तुला, मकर और कुंभ लगन, इन लगनों के अंदर आप नहीं पहनेंगे। जैसे यहाँ पे छह लिखा है कन्या लगन, अगर यहाँ पे लगन में दो, पहले भाव में दो तो वृषभ लगन, लगन में तीन तो मिथुन लगन, छह कन्या लगन, अगर लगन में सात है तो तुला लगन, दस है लगन में या ग्यारह है यानी मकर और कुंभ लगन है तो भी आप मूंगा रत्न नहीं धारण करेंगे। इन लगनों के अंदर मंगल पूर्ण रूप से कारक नहीं होता। दूसरी स्थिति, अगर मंगल कुंडली के अंदर त्रिक भाव में है यानी मंगल छह आठ बारह में है और कोई भी लगन हो तब भी आप मंगल रत्न नहीं पहन पाएंगे। आपको मंगल रत्न नहीं पहनना, क्योंकि छठा भाव रोग, ऋण, शत्रु, दुर्घटना, परेशानी को दर्शाता है। अष्टम भाव मृत्यु तुल्य कष्ट और संघर्ष और लंबी बीमारी को दर्शाता है। बारहवां भाव हानि को दर्शाता है, मेडिकल चीजों पे खर्चा या व्यय को दर्शाता है। तो इन तीनों में अगर मंगल चला गया तो फिर भी आपको रत्न नहीं पहनना, क्योंकि ये जो मूंगा रत्न है ये अपने आप में कुछ चमत्कार नहीं करता, ये मंगल को एक्टिव कर देता है। तो अगर मंगल अच्छा है, अगर मंगल कमजोर है तो रत्न आप पहन सकते हैं, पर मंगल अगर खराब है तो रत्न नहीं पहनेंगे।
जो तीसरी स्थिति बनती है, अगर नीच का मंगल है, नीच का मंगल कब कैसे पता करेंगे? चार, कहीं पर भी चार लिखा हो, कर्क राशि में मंगल नीच के हो जाते हैं, तो अगर मंगल नीच के हैं तो इस स्थिति में भी आप मूंगा रत्न धारण नहीं करोगे। तो ये तीन ऐसी स्थिति बनती है जिसमें आप कभी भी मूंगा रत्न धारण नहीं कर पाएंगे, नहीं करेंगे। आपको अगर मूंगा रत्न आपने धारण किया तो उसके आपको साइड इफेक्ट देखने को मिलेंगे। अब मंगल रत्न, आ, मंगल का जो रत्न होता है मूंगा, आप तभी पहनेंगे अगर यहाँ पे एक लिखा है, आ, मेष लगन है, यहाँ पे चार लिखा है कर्क लगन है, यहाँ पे पांच लिखा है सिंह लगन है, आठ लिखा है वृश्चिक लगन है, नौ लिखा है यानी धनु लगन है, या फिर बारह लिखा है मीन लगन है, तो ही आप धारण इन्हीं लगनों में धारण करेंगे। उनमें भी आपको धारण धारण करना, उनमें भी आपको इन लगनों में भी आपको ध्यान रखना है कि मंगल नीच का ना हो, तिर्क भाव में ना हो। इस अदरवाइज आप किसी भी लगन में नहीं पहनेंगे। अगर मंगल त्रिक भाव में है, नीच का है, फिर कोई भी लगन हो। मंगल अगर केंद्र में है, पहले चौथे सातवें दसवें भाव में है और पांचवें या नौवें भाव में है, तो आप रत्न पहन सकते हैं मूंगा। कब? अगर वो उनका प्लेसमेंट अच्छा है, यानी केंद्र में है, पांचवें नौवें भाव में है, लाभ भाव में है, धन भाव में है, और लगन है मेष, यानी जैसे एक कर्क लगन, सिंह लगन, वृश्चिक लगन, धनु और मीन लगन, इन लगनों के अंदर क्योंकि मंगल अच्छे माने जाते हैं तभी आप मूंगा रत्न धारण करेंगे, नहीं तो आप मूंगा रत्न बिल्कुल भी धारण नहीं करेंगे। किस किस स्थिति में मैंने बताया, अगर वो पूर्ण रूप से कारक ना हो, यानी वृषभ, मिथुन, कन्या, तुला, मकर और कुंभ, इन लग्नों में बिल्कुल धारण नहीं करना। अगर तिर्यक भाव में चले गए हो, छठे आठवें बारहवें में मंगल हो, तब भी आपको धारण नहीं करना है। और मंगल अगर नीच स्थिति में है, यानी वो नीच की राशि में बैठे हैं, तब भी आपको मूंगा रत्न धारण नहीं करना। जब मंगल पूर्ण रूप से कारक होंगे और उनका प्लेसमेंट अच्छा होगा तभी मंगल रत, मंगल का मूंगा रत्न आप धारण कर सकते हैं। और अगर पूर्ण रूप से कारक है आ, मंगल और उनका प्लेसमेंट अच्छा है, फिर मूंगा रत्न आप धारण कर सकते हो। मूंगा रत्न पहनने से आपको बहुत फायदा होगा। जहां पे मंगल होंगे उससे रिलेटेड आपको फायदा। मंगल अगर भाग्य भाव में है तो भाग्य को चमकाएंगे। चौथे भाव में लैंड प्रॉपर्टी, तमाम सुख और पैतृक संपत्ति के लिए अच्छा। दसवें भाव में मंगल है तो रोजगार, व्यवसाय, इनकम को बढ़ा देते हैं। लाभ भाव में लाभ को बढ़ा देते हैं। दूसरे भाव में धन को बढ़ा देते हैं, सेविंग अच्छी कर देते हैं। पांचवें भाव में संतान और संतान के साथ साथ पढ़ाई को लेके भी बहुत फायदा मिलता है जातक को। तो इस वजह से आपको देखना है कि किस लगन है और मंगल जो है कौन सी लगन है और मंगल का प्लेसमेंट क्या है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।